पहले हमें 100 ग्राम बदाम लेना है, 100 ग्राम चना लेना है और आपके यहाँ पर कोई पंसारी की दुकान होगी तो वहाँ पर इंद्रो जो मिलती है तो 50 ग्राम, 50 से 100 ग्राम यूज़ कर सकते हैं आप 50 ग्राम आप इंद्रो जो ले लें इंद्रो जो 50 ग्राम, 100-100 ग्राम, 100 ग्राम बदाम, 100 ग्राम चना तो दोस्तों आपको इन सब को मिला लेना है, इन सब को मिलाने के बाद आपको इन्हें खलड में खलड में ये आपके पास मिक्सी हो, तो उसमें इनका पाउडर बना देना है यानि के कुल मिला के 100, 100, 250 ग्राम आपका समान बनेगा, पाउडर बनेगा तो ये आपको मिला लेना है, मिलाने के बाद आपको पाउडर बना लेना है पाउडर बनाने के बाद जब आपका पाउडर जैसे आटे की तरह हो जाता है तो हमें इसका सेवन करना है सुबह, दोपैर और शाम सुबह एक चमच हमें ये साधा पानी से लेना है दोपैर में ये साधा पानी से लेना है एक चमच शाम के टाइम एक चमच साधा पानी से लेना है तो दोस्तों इसका सेवन बहुत ही आसान है आप इसका कुछी दिन इसको इस्तमाल करेंगे तो आपको पता लगने लगे